तो हड़ा अलेक्टिकल माइन्ड मेकर यूट्यूब चैनल ते स्वागत है आई दी वीडियो दा टॉपिक है ITI CBT एक्जाम जेड़ा के पार्ट 4 दे विच ट्रेट थियोरी MCQ दे बारे असी जानागे पहला कॉइस्चन है एक सथ वाट दे लेंप नो 240 वोल्ट सप्लाई नाल जोड़ा जावे ता एक किन्ना करंट लवेगा यानि कि एक सथ वाट दे लेंप नो जदो सी 240 वोल्ट नाल कुनेक्ट कर दें जोड़ दें ता उस विचो किन्ना करंट फ्लो करेगा option A 25A, B 2.5A, C 0.25A, D 0.025A, ता जदों असी current find out करना है, ता simple जड़ा ohms ला दे according है, ता I is equal to V over R आजंदा, लेकिन इत्थे साधे कोल की है, सिर्फ voltage दसी है, और resistance नहीं दसी होई, ता इत्थे की गिवन है, एक power दस्या, power यानिके जड़ी उस दा unit watt हैगा, और voltage दस्या, ता इक जड़े formula ने current, power, voltage और resistance find out करना है, ता असी जदो current find out करना है, ता साधे कोल पावर गिवन है, और voltage भी दसी होई है, ता इत्थे ए वाला formula लगेगा, I is equal to P over V, power साधे कोल की नहीं है, 60 watt है, और V 240 है, ता इत्थे सी 60 over 240, ता जदो सी इसनों calculate करांगे, ता डिवाइड किते तो जड़ा result आएगा, वो साधे कोल आएगा, 0.25, ता इत्थे सी जदो इसनों cut कर दें, ता साधे कोल final result जड़ा आएगा, 0.25 अंपेर आएगा, ता इस दी option C सही है, पहले थी, second question है, जे कर 100 watt दे, 10 lamp रुजाना, 6 कंटे जगदे हन, ता एक दिन विच किन्ने unit बिजली खब्त होवेगी, option A है, 60 unit, B 16 unit, C 0.6 unit, और D हैगा, 6 unit, ता जदो असी पहला असी देख दें हैं, कि टोटल पावर किन्नी है, पावर किन्नी है, जड़ी consume करेगी बिजली नो, ता इते 100 watt दे, 10 बलव ने, ता पावर फाइनल कड़ा लई, 100 into 10, ता इस अडिकूल आगया, 1000 watt, 100 watt दे है, 10 बलव है, ता 1000 watt आगया, इसनों सी 1 kilowatt लिख सक दे, ता किन्ने टाइमली चल दिया, 6 कंटे ले, into 6, 1 into 6, ता किन्ना हो गया, 6 kilowatt, किन्ने कंटे ले, 6 ले, ता आगया आंसर, 6 unit, kilowatt आर, 6 kilowatt आर, जड़ा unit आर, वो उस दे आंसर है, 6 unit, consume होनगे, एक दिन दे विच, ता आंसर इस दे विच, D हैगा, 6 unit, ता इसनों सी, दूसरे क्वेस्चन दा आंसर, D नों सही मननागे, तीसरा क्वेस्चन है, aluminium atom विच, किन्ने electron होंदे हां, ता aluminium दे विच, दे लेक्ट्रोन ने, किन्ने होंदे है, पुछा गया, option A है, Y, B हैगा, V, C हैगा, 13, और D हैगा, 39, ता इस दे विच, दे विच, दे लेक्ट्रोन है, उस दे, इलेक्ट्रोन है गया, 13 ने, ता 13 एलेक् दे लेक्ट देते हैं, विच, केड़ा, semi-conductor material है, यानिके semi-conductor तो पाव, अर्द चालक, ना ता ओ, conductor है, और ना ही, insulator है, ता option A है, silver, B, copper, C, porcelain, और D, germanium, इस दे विच, दे विच, दे लेक्ट्रोन, silver और copper, conducting material है, यानिके, चालक ने, और C, या porcelain, ओ, insulator है, यानिके कुछ आलक है, ता जड़ा, D हैगा, germanium, एहे, semi-conductor material हैगा, अर्द चालक है, ता अथे question दी, option D, सही है, पजमा question है, wire wound register, विच, केड़ी तात, वर्ती जान दी है, option A है, nickel, B, brass, C, copper, और D, meganine, ता जड़ी wire wound register होंदा, उस दे विच, जड़ी metal वर्ती जान दी है, वो, meganine है गिया, ता इस दी option D सही है, पजमा question पुछे गया, एक lamp, जिस दी resistance 500 ohm है, आते एहे, 100 volt दी supply नाल जुड़िया है, लेंप किना current लवेगा, ता जड़ो सी current find out करना है, जानि कि I find out करना है, ता इसनो सी V over R, formula नाल find out कर दे है, ता इत्ते सादे कोल V किन नहीं है, voltage किन नही है, 100, और R, यानि कि resistance किन नहीं है, 500 ohm, ता जड़ो इसनों calculate करांगे, ता सादे कोल answer आजेगा, 0.2 ampere, ता option है, A 2 ampere, B 20 ampere, C है गिया, 0.2 ampere, और D 5 ampere, ता सी calculate किना किता सी, 0.2 ampere, ता option C सही है, छे में question दी, सतों question है, यूरेका किस measurement दी तात है, यूरेका जिसनी वर्तों सी resistance त्यार करंदे लेग कर दे हैं, ता option A है, nickel 50%, copper 50, B हैगा, nickel 30, copper 70, C हैगा, nickel 60, copper 40, और D हैगा, nickel 40, और copper 60%, ता जड़ी ये दी ratio यूरेका दी, और nickel 40%, और copper 60%, दा जड़ा, अलाई मिलके, यूरेका मैटल त्यार हों दिया, अलाई मैटल है, ता option इस दी, D सही है, सतों में दी, अठों question है, intermediate switch किते वरती जन्दी है, option A है, किसे point नों दो थांतों कंट्रोल करन ले, B हैगा, universal motor कंट्रोल करन ले, C, split phase motor कंट्रोल करन ले, और D हैगा, किसे point नों दो तों वद स्थांतों कंट्रोल करन ले, intermediate switch किसे point नों जदो दो तों वद स्थांतों कंट्रोल करना होंदा, उन्हा थांते, A intermediate switch वरती जन्दी है, तो option is D सही है, 8 में दी. नुमा कोश्चना, dielectric strength दी, इक आई की है, option A वोल्ट, B ओहों, C किलो वोल्ट पर mm, और D हैगा, ampere, तो dielectric strength एक insulator दी, एक breakdown position है गिया, जिस position ते जाके, उस टे ते जाके, उस दी insulation दी strength खत्म हो जान दी है, तो इसनों 80 volts पर unit जड़े हो दी थिकनेस है, उस दे नाल माप दे है, तो इतनी किलो वोल्ट जड़े आगी है, और mm उस दी थिकनेस है, तो option इस दी C सही है, कि dielectric strength दाज़े यूनिट है, किलो वोल्ट पर mm है, तो option इस दी C सही है, एक चंगे चालक ओ हो हुन्दे हैं, जिनना दे प्रमानुआ दे बारले orbit विच की हुन्द है, option A है, चार फ्री एलेक्ट्रोन, B छे फ्री एलेक्ट्रोन हुन्दे हैं, C एक फ्री एलेक्ट्रोन हुन्दे हैं, और D पांच फ्री एलेक्ट्रोन हुन्दे हैं, तो जिड़ा orbit है, जिस तरह अंदसे है, नुकलियस सेंट्र दे विच प्रोट्रोन और न्यूट्रोन हुन्दे है, इस दे द्वाले की है, एलेक्ट्रोन पुम्दे है, और्बिट जड़ा लास्ट वाड़ा और्बिट है उसदी विच जड़े जड़े एक फ्री एलेक्ट्रॉन होगे ता ओ चंगे चालक दी केटागिरी विच होगे ता इसदी ऑप्शन सी सही है दसमें दी ग्यारमा कोश्चन है एक कुचालक जयने के इंसूलेटर ओ होगे हैं जिनना दे प्रमानुआ दे बारले और्बिट विच ऑप्शन ए है चार तो वद इलेक्ट्रॉन होंदे हैं बी तेन फ्री इलेक्ट्रॉन होंदे हैं सी एक फ्री इलेक्ट्रॉन होंदा है और डी उप्रो वोकत कोई नहीं इना विच्छों लजड़ा बारले ओर्बिट विच जीदे चार तो वद इलेक्ट्रोन हुन दिया ओ एक कुछालक जाने के इंसुलेटर केटागरी दिया आजन्दाव मटेरियल ता इस दी ऑप्शन ए सही है ग्यार में दी बारमा क्वेश्चन है इंसुलेशन दी और समरत केटागरी न 갈ां करते की, क्षर्व ने बारमा इंसुलेशन इन या ड्यक काटागरी न क उच्टागरी ने उननादी फ्लाइक इंसुले पेश्ट्यार में आजन्दी ऑप्शन एंसुलेशन ंसे ओगला ट्या इंसुलेशन थे ए69 इंसुल तेरों कोश्चन है कप्रेस्ट्र विच्ट करन्ट वोल्टेज की करता है ओउप्शन एह 90 डिगरी लेग करता है यानिकि पिछे रहें दा-द भी हैगा 90 डिग्री लीड करता है यानिकि अडवांश सलद की से गा, 180 degree lag करता है और D हेगा 180 degree lead करता है तो जड़ा कपेस्ट्र दे विच करंट है वोल्टेज तो 90 degree lead करता है अग्ये चलता है तो option इस दी B सही है तेर में दी चोदम कोश्चन आए डाइलेक्ट्रिक पदारत किस अवास्था वेच मिल दे हन? option A तर्ल अवास्था, B ठोस अवास्था, C गैस अवास्था और D उप्रोकत सारी जानी के liquid, solid और गैस केडिया अवास्था वेच मिल दे यड़े डाइलेक्ट्रिक मटीरियल ने देह गया और यह अपने अंदर लेक्टिक चार्ज श्टोर कर सकते है गया तो एजड़े डायलेक्टिक माटीरियल ने यह सारियां ही वस्तच मिल देड़िया ओप्शन ए बी और सी है लिकुड शॉलिड और गैस जड़ी वस्तच मिल देड़ तो इस दी ऑप्शन डी सही है उ अंदरों को असने सॉलेणाइट दी पर लेटी किस रूल दोवारा पता किती जांदी यह आप्शन ए कोर्क स्क्रीव रूल बी एंड रूल सी फ्लैमिंग राइट हैंड रूल और दी हगा फ्लैमिंग लेफ्ट हैंड रूल सॉलेणाइट बेसिकली की है के एक एनेमल्ड कोयल बनाने है और यह मेगनेट जदो बना रहे हैं असी लेक्ट्रो मेगनेट ता इस दा जड़ा व्यास है डाय नालों लंबाई जादा हुंदी है स्लेंडरी के लिजेपदा हुंदा ता इसनों सी सॉलेड़ नाइड कहा दें ता इस दी पोलाइटी है पता करने है नौर्थ और साउथ पोल वह जड़ा अंड रूप दे नाल देख दें जड़े साइड तो जानिके एंड साइड तो दुन्नों एंड उत्थो सी देख दें त जे वो clockwise कुम रहा, current दी direction clockwise है गिया, तो साउथ पोल है, और जे anti-clockwise कुम दै current, तो उते नॉर्थ पोल है, ता सहीं end rule, जहां clock rule दी सहता दे नाल, solenite दी पता कर दे हैं, तो इते end rule दी option है गिया, B है गिया, तो option पंदर में दी B सही है, तो अमीद कर दे हैं, इस वीडियो तो तो आनों बहुत सारी जानकरी मिली होवेगी, और जेड़े साथ ही इस चैनल ते नमेने, और जिरूर सब्सक्राइब करलें, ताके तो अड़े तक नमी वीडियो दा नोटिफिकेशन मिलदा रहे, और वीडियो नू लास्ट तक